नगर परिशद बद्दी में कुछ दिन पहले उपाध्यक्ष को सरकार त्वारा उनके कारे में अनेमित्ता बरतने के चलते बरखास कर दिया गया था। पाने पर वार्ड नमबर पाच के मोहनलाल को निर्विरोध उपाध्यक्ष चुना गया। तो आज जो सरस्या उपस्तित थे उनकी उपस्तिती में कारेवाई संपन की गई और आज की मीटिंग में केवल एक ही नमांकन पत्तर प्रप्त हुआ जो की शिरी मोहनलाल जी की तरफ से हुआ था। तो एकी नमांकन पत्तर प्रप्त होने की स्थिती में शिरी मोहनलाल को निर्विरोध नगर परिशद बत्ती का उपाध्यक्ष घुशित किया गया। उधर रामकुमार चौधरी ने कहा कि नगर परिशद पर हमेश्वा कॉंग्रिस का बर्चस्प रहा है और एक बार फिर कॉंग्रिस ने हासिल कर लिया है। उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस लोकतंत में रहकर राजनीती करती है। कि दल बदलू था और हर समय मोकी की ताके में रहता था वो अदमी उधर तला गया और तिर्मेर मन गया। उधर नव निर्वाचत उपाध्यक्ष मोहनलाल ने कहा कि जो जम्मेवारी उन्हें सौंपी गई है उसे बखुबी निभाएंगे। मेरी पिदाइजी की इसमें इच्छा पूरी हुई। उसे बगी की बगष इसबड़े की जब अच्छा पूरी है।